अब हम संख्या पद्धति वाले अध्याय से प्रश्नावली एक दशमलव चार के प्रश्नों को देखेंगे। तो प्रश्नावली एक दशमलव चार का जो पहला प्रश्न है वो है उत्तरोत्तर आवर्धन आवर्धन करके संख्या रेखा पर तीन दशमलव सात छः पाँच को देखिए। तो हमें तीन दशमलव सात छः पाँच को संख्या रेखा पर दर्शाना है। तो यहाँ पे देखो चार जो है संख्या रेखाएं दिखाई दे रही होगी, ठीक है। तो यहाँ पे जो ऊपर में सबसे पहला उसे हम स्टेप वन मानते हैं, तो जिसमें जीरो से लेके दस तक दिया हुआ है। तो जीरो से जो दस तक दिया गया है उसमें देखो हम तीन दशमलव सात छः पाँच को देखना है। तो पहले जो राइट हैंड साइड पर है, ठीक है, जो तीन है, नंबर तीन है, वो नंबर तीन दशमलव संख्या तो नहीं है, तो हम क्या करेंगे, उसे दशमलव संख्या में नहीं देखेंगे। तो स्टेप वन क्या है, स्टेप वन दशमलव संख्या नहीं है। तो देखो तीन नंबर कहाँ पे है, तो स्टेप वन में देखो तीन संख्या यहाँ पे है और जो दशमलव आएगा वो कहाँ के आ, कहाँ पे आएगा, तो तीन और चार के बीच में ही आएगा। उसके बाद तीन और चार का हम विभाजन करते हैं, ठीक है, सिर्फ हम तीन और चार जो है नंबर को उठा के दूसरा स्टेप में ला लेते हैं। तो देखो दूसरा स्टेप में जब हम तीन और चार को उठा के ला लिए तो उसके अंतर्गत कितने संख्या आएंगे, फिर एक से लेके दस तक संख्या जाएंगे जो दशमलव पॉइंट में रहेगा। तो देखो जीरो दशमलव तीन दशमलव जीरो से लेके चार दशमलव जीरो तक के हैं। तो देखो दशमलव के बाद दूसरा अंक हमें मिल गया है कि तीन के बाद देखो कौन सा संख्या है, सात है। तो दूसरा स्टेप में देखो तीन सात कहाँ पे है, तो देखो तीन सात यहाँ पे है, ठीक है। तो तीन सात जो लाइन है उसी तीन सात से हमें उठाना है, इन तीन सात और तीन दशमलव आठ दोनों के बीच को अब उठाना है फिर से। तो अब हम ये वाला स्टेप को काट के हम लोग नीचे वाले तीसरा स्टेप में ला लेते हैं। तो तीसरा स्टेप में देखो तो तीसरा स्टेप में जो है उसमें हमें तीन दशमलव सात जीरो से लेके तीन दशमलव आठ जीरो तक के लेना है। तो तीन दशमलव सात जीरो से तीन दशमलव आठ जीरो के बीच में हमें क्या करना है, तीन दशमलव सात छः देखना है। तो देखो उसके बीच में सात जीरो फिर सात दस सात एक फिर सात दो फिर सात तीन इस तरह से है। तो तीन दशमलव सात छः कहाँ पे है, तो देखो तीन दशमलव सात छः स्टेप तीन में यहाँ पे है और इसमें तीन दशमलव सात छः एक से हमें तीन दशमलव सात सात को काट के ला लेना है फिर से। तो देखो तीन दशमलव सात सात छः और तीन दशमलव सात सात को काट के हम लोग एक नया स्टेप यहाँ पे चौथा स्टेप बना लेते हैं। तो चौथा स्टेप में देखो तीन दशमलव सात छः जीरो और तीन दशमलव सात सात जीरो अंतिम है इसका। तो इसमें हमें जो अंक ढूंढना है वो अंक क्या है, तीन दशमलव सात छः पाँच हमें ढूंढना है। तो देखो तीन दशमलव सात छः पाँच कहाँ पे है, तो यहाँ पे देखो तीन दशमलव सात छः पाँच यहाँ पे आपको मिल गया, ठीक है। तो यही क्या है, यही हमें संख्या रेखा पे ढूंढना था और ये अंक हमें यहाँ पे आसानी से मिल गया। तो यही हमारा क्या होगा, आंसर होगा। इसी तरह से संख्या रेखा में ढूंढा जाता है। उसके बाद देखो दूसरा को, तो दूसरा क्या है, चार दशमलव स्थानों तक संख्या रेखा पर चार दशमलव दो छः को दर्शाइए। तो दो छः के ऊपर में ऊपर में बार लगा है, इसका मतलब क्या है कि वही संख्या बार बार रिपीट हो रहा है, ठीक है। तो रिपीट हो रहा है मतलब दो छः फिर दो छः फिर दो छः दो छः, इस तरह से पीछे लगातार दो छः दो छः आते रहेगा। तो अब यहाँ पे देखो सेम उसी तरह से जैसे हमने पहले में किया था वैसे ही इसमें भी करेंगे। तो जो ऊपर वाला है वो बिना दशमलव वाला पॉइंट है, तो बिना दशमलव वाले पॉइंट में देखो हमें बिना दशमलव वाला संख्या क्या है, चार है, ठीक है। तो चार को यहाँ पे देखो चार कहाँ पे है पहले स्टेप में, तो चार और पाँच के बीच में हमें चार और पाँच के बीच को उठाना है। तो ये चार और पाँच को काट के हम ला लेते हैं नीचे वाले सेकेंड स्टेप पे। तो ये कट के आ गया चार और पाँच। तो चार और पाँच को जब हम काट के ला रहे हैं तो उसके अंदर और बहुत सारे पॉइंट हैं। कितने पॉइंट है, दस पॉइंट। तो दस पॉइंटों को देखो यहाँ पे कि दशमलव जीरो फिर मतलब चार दशमलव जीरो, चार दशमलव एक, चार दशमलव दो से लेके पाँच दशमलव जीरो तक के हैं। तो पाँच दशमलव जीरो तक आ गया। अब इसमें हमें दशमलव के एक स्थान तक की संख्या को ढूंढना है। तो दशमलव के एक स्थान क्या है, चार दशमलव दो। तो देखो चार दशमलव दो कहाँ पे है, तो चार दशमलव दो यहाँ पे है और यहाँ से हमें चार दशमलव तीन के बीच को उठाना है। तो फिर हमने चार दशमलव इस पूरे जो आ, संख्या रेखा है उसमें हमें चार दशमलव दो से चार दशमलव तीन को हम काट लिए। इतने को काट के हम लोग तीसरा अगला स्टेप बनाते हैं। तो अगला स्टेप बना रहे हैं तो इसके अंदर भी दस संख्या आ रहे हैं। तो दस संख्या कौन कौन से आ रहा है, तो देखो चार दशमलव दो जीरो, चार दशमलव दो एक, चार दशमलव दो दो से लेके अंतिम है चार दशमलव तीन जीरो तक के बन रहा है दस संख्या। तो इसमें हमें दशमलव के दूसरे स्थान तक को लेना है। तो चार दशमलव दो छः कहाँ पे है ये देखो, तो देखो चार दशमलव दो छः यहाँ पे है और चार दशमलव दो छः में दो छः से चार दशमलव दो सात तक के बीच को लेना है। क्यों? क्योंकि दशमलव के चार स्थानों तक निकालना है ना, तो अभी तो हमें सिर्फ दो ही स्थान निकला है। तो दो चार दशमलव दो छः से चार दशमलव दो सात तक के ले लिए, उसको अगला स्टेप में लेते हैं। तो जब अगला स्टेप बनाते हैं तो इसके इन दोनों के बीच में दस संख्या और है, तो इन दोनों के बीच में जो दस संख्या है उसको हम नीचे अगले स्टेप में लिख रहे हैं, तो स्टेप चार में लिख रहे हैं। तो देखो स्टेप चार को, तो चार दशमलव दो छः जीरो से लेके दो हाँ से लेके चार दशमलव दो सात जीरो तक के स्टेप बनेगा। तो इस स्टेप में हमें देखना है चार दशमलव दो छः दो देखना है। तो चार दशमलव दो छः दो कहाँ पे है, तो यहाँ पे है देखो। तो ये वाला मान को लेंगे और इसके बाद एक और स्टेप निकालना है ना हमें, तो एक और मान निकालना है, तो यहाँ से लेके चार दशमलव दो छः तीन तक के उठाते हैं। तो इनके बीच में भी दस संख्या और आएंगे, जो अगले जो लास्ट स्टेप है उसमें आपको ये देखने को मिलेगा।
तो अब यहाँ पे देखो चार दशमलव दो छः दो जीरो से लेके कहाँ तक गया है, चार दशमलव दो छः तीन जीरो तक के गए हैं। अब हमें इसमें दशमलव के चार स्थानों तक संख्या निकालना है। क्या संख्या निकालना है, चार दशमलव दो छः दो छः देखना है। तो देखो ये वाले मान में चार दशमलव दो छः दो छः कहाँ पे है, तो देखो चार दशमलव दो छः दो छः ये वहाँ यहाँ पे हमें दिखाई दे रहा है। तो यही क्या होगा, हमारा आंसर होगा और इसी को हमें निकालने के लिए कहा गया है। तो इस तरह से प्रश्नावली एक दशमलव दो जो है कंप्लीट, सॉरी इस तरह से प्रश्नावली एक दशमलव चार भी कंप्लीट हो गया। इसके बाद अगले प्रश्नावली को देखेंगे।